नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditain chachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं sakat ki katha। किसी नगर में एक सेठ सेठानी रहते थे। उनके कोई संतान नहीं थी, इससे दोनों लोग बहुत दुखी रहते थे। एक बार सेठानी ने पड़ोसियों की स्त्रियों को तिल चौथ का व्रत करते हुए देखा तो पूछने लगी कि आप लोग किसका व्रत कर रही हैं, इसके करने से क्या लाभ होता है? तो औरतें बोली, यह चौथ माता का व्रत है, सकट माता का व्रत है, इसको करने से धन वैभव, पुत्र सुहाग आदि सब कुछ प्राप्त होता है, घर में सुख शांति का वास होता है। तब जेठानी बोली कि यदि मेरे पुत्र हो जाए तो मैं भी चौथ माता का व्रत करके सवा किलो तिलकुट्टा चढ़ाऊंगी। और दोस्तों, कुछ दिनों के बाद वह गर्भवती हो गई, तब भी भोग नहीं लगाया और चौथ माता से बोली कि हे चौथ माता, यदि मेरे पुत्र हो जाए तो मैं ढाई किलो का तिलकुट्टा चढ़ाऊंगी। गौरी पुत्र गणेश जी व चौथ माता की कृपा से उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, पर उसने तिलकुट्टे का भोग नहीं लगाया। फिर जब वह लड़का बड़ा हुआ तो सेठानी बोली कि इस लड़के का विवाह तय हो जाए तो सवा पाँच किलो का तिलकुट्टा चढ़ाऊंगी। भगवान गजानंद व चौथ माता की कृपा से सेठानी के पुत्र की सगाई अच्छे कुल की कन्या से हो गई और लग्न मंडप में फेरे होने लगे। लेकिन दुर्भाग्यवश सेठानी फिर भी चौथ माता के तिलकुट्टे का भोग लगाना भूल गई। तब चौथ माता वो भगवान श्री गणेश उन पर कुपित हो गए। और दोस्तों, अभी फेरों के वक्त में तीन ही फेरे हुए थे कि चौथ माता अपना कोप दिखाती हुई आई और दूल्हे राजा को उठाकर ले गई और गांव के बाहर पीपल के पेड़ पर छिपा दिया। सब लोग अचंभे में रह गए कि एकाएक दूल्हा कहाँ गायब हो गया। कुछ दिन बाद वह लड़की गणगौर का पूजन करने के लिए उसी पेड़ के पास से गुजरी तो पेड़ पर से दूल्हा बना हुआ लड़का बोला, आओ मेरी अधब्याही पत्नी आओ। तो वह लड़की भागी भागी अपने घर आई और अपनी माता को सारी बात सुनाई। यह समाचार सुनते ही सभी परिवारजन वहां पहुंचे और देखा ये तो वही जमाई राजा है जिसने हमारी बिटिया से अध फेरे लिए हैं और उसी स्वरूप में पीपल पर बैठे हुए हैं। तो सभी ने पूछा कि आप इतने दिनों से यहाँ क्यों बैठे हैं, इसका क्या कारण है? तब जमाई राजा बोले, मैं तो यहाँ चौथ माता के गिरवी बैठा हूँ। मेरी माता से जाकर कहो कि वह मेरे जन्म से लेकर अभी तक बोले हुए सारे तिलकुट्टे का भोग लगाएं और चौथ माता से प्रार्थना करके क्षमा याचना करें, जिस जिससे माता की कृपा से मुझे छुटकारा मिलेगा। तब लड़के की सास ने अपनी समधिन को जाकर सारा हाल सुनाया। तब दोनों समधिनों ने सवा सौ मड़का तिल का कुट्टा श्री संकट सुवन गणपति भगवान व चौथ माता को चढ़ाया। विधि विधान से पूजन करके तिलकुट चौथ की कहानी सुनी। तब चौथ माता ने प्रसन्न होकर हर्षित होकर बिजली की तरह दूल्हे राजा को वहां से उठाकर फिर फेरों के स्थान पर लाकर बैठा दिया। और दोस्तों, वहीं पर वर वधू के साथ फेरे पूरे हुए और वर वधू सकुशल अपने घर के लिए विदा हुए। चौथ माता की कृपा से दोनों परिवारों में सभी तरह से अमन चैन व खुशहाली हुई। हे चौथ माता, उस लड़के के साथ जैसा हुआ वैसा किसी के साथ मत करना। जैसा सेठ और सेठानी को दिया वैसा सबको देना। तिल चौथ की कहानी कहने, सुनने और हुंकारा देने वाले और पूरे परिवार को देना।